आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। शेख हसीना के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने तीन परियोजनाओं का किया उद्घाटन। जयशंकर ने पुर्तगाल के प्रधानमंत्री से की मुलाकात, समकालीन चुनौतियों पर चर्चा की। अमेरिकी विदेश सचिव एंटनी ब्लिंकन युद्ध के बाद दूसरी बार जा रहे इजराइल, करेंगे हालात की समीक्षा। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। शेख हसीना के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने तीन परियोजनाओं का किया उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से माध्यम से भारत की मदद से बने तीन परियोजनाओं का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया है। इस दौरान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा, वे बहुत खुशी की बात है कि हम एक बार फिर भारत बांग्लादेश की सफलता को मनाने के लिए एक साथ जुड़े हैं। हमारे संबंध नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं। नौ वर्षों में जितना काम किया गया उतना कई दशकों में नहीं हुआ। दोनों देशों के बीच लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट और मैरीटाइम्स एग्रीमेंट किया गया है। दोनों देशों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए विशेष बल दिया। तीन नए बसों की सेवा शुरू की गई। पिछले नए साल में तीन रेल सेवाएं भी शुरू की गई है। जी हाँ, भारत और बांग्लादेश के बीच तीन विकास परियोजनाओं को उद्घाटन पर पीएम शेख हसीना ने कहा, मैं हमारे दोनों देशों के बीच दोस्ती के बंधन को मजबूत करने की आपकी प्रतिबद्धता के लिए आभार व्यक्त करती हूँ। बढ़ते अगली खबर की ओर। जयशंकर ने पुर्तगाल के प्रधानमंत्री से मुलाकात की, समकालीन चुनौतियों पर चर्चा की। जी हाँ, भारत के विदेश मंत्री द्वारा एस जयशंकर ने पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा के साथ समकालीन चुनौतियों पर चर्चा की और भारत पुर्तगाल संबंधों को मजबूत करने के लिए उनके मार्गदर्शन की सराहना की। दो प्रमुख आरोपियों देशों के साथ भारत के द्विपक्षीय संबंध को और मजबूत करने के उद्देश्य को पुर्तगाल तथा इटली के अपनी चार दिवसीय यात्रा के पहले चरण में पुर्तगाल पहुंचे जयशंकर ने भारत यूरोपीय संघ संबंधों के लिए उसके लिए समर्थन की सराहना की है। जयशंकर ने सोमवार मीडिया मंच एक्स यानी पूर्व में ट्विटर पर पोस्ट कर कहा, आज यानी आज प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा में मिलकर खुशी हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। समकालीन चुनौतियों पर चर्चा की और हमारे संबंध को मजबूत करने के लिए उनके मार्गदर्शन की सराहना की। इससे पहले विदेश मंत्री ने कहा, अपने पुर्तगाली समकक्ष जोआओ क्रेविन्हो के साथ सार्थक बातचीत की। इस दौरान उन्होंने द्विपक्षीय आर्थिक सहयोग में प्रगति पर चर्चा की और पश्चिम एशिया, यूक्रेन, मध्य एशिया और भारत प्रशांत को लेकर भी चर्चा की। उन्होंने पुर्तगाली गणराज्य की असेंबली के अध्यक्ष ऑगस्टो सेंटोस सिल्वा से भी मुलाकात की और दो लोकतंत्रों के करीबी सहयोग के महत्वपूर्ण पर चर्चा की। एक अन्य पोस्ट में जयशंकर ने कहा, आज सुबह लिस्बन में पुर्तगाली गणराज्य की असेंबली के अध्यक्ष ऑगस्टो सेंटोस सिल्वा से मिलकर खुशी हुई। हमारे द्विपक्षीय संबंधों के लिए उनके मजबूत समर्थक को हमेशा महत्व दिया है। एक अस्थिर दुनिया में हमारे दो लोकतंत्र के करीबी सहयोग के महत्व पर चर्चा की। जयशंकर ने कुछ प्रवासी कार्यक्रम में भाग लिया और लिस्बन से राधा कृष्ण मंदिर के सामने महात्मा गांधी और उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी के स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित कर पुर्तगाल से जयशंकर इटली जाएंगे, जहां वो अपने समकक्ष रक्षा मंत्री और मेड इन इटली मामलों के मंत्री एंटोनिया तजानी से मुलाकात करेंगे। बढ़ते अगली खबर की ओर। अमेरिका विदेश सचिव एंटनी ब्लिंकन युद्ध के बाद दूसरी बार जा रहे इजराइल, करेंगे हालात की समीक्षा। जी हाँ, अमेरिका विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन शुक्रवार को फिर से इजराइल की यात्रा करेंगे। इस दौरान उनका यहूदी राष्ट्र में सरकारी अधिकारियों के साथ बैठक करने का कार्यक्रम है। सीएनएन ने विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलकर के मंगलवार को संवाददाताओं से कहा, सचिव ब्लिंकन इजराइल सरकार के सदस्य के साथ बैठक के लिए शुक्रवार को इजराइल की यात्रा करेंगे और फिर से अन्य पड़ावों पर रुकेंगे। सात अक्टूबर को हमास द्वारा अपना अभूतपूर्व हमला शुरू करने के बाद से ब्लिंकन ने इजराइल को कई यात्राएं की है। इजराइल के अलावा ब्लिंकन ने पिछले महीने जॉर्डन, कतर, बेहतरी बहरीन, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र की यात्रा की। वो अठारह अक्टूबर को राष्ट्रपति जो बाइडन की ऐतिहासिक युद्धकालीन तेल अवीव यात्रा में इजरायली सरकार अधिकारियों और पीड़ितों के साथ बैठक में भी शामिल हुए थे। इसके अलावा मंगलवार ब्लिंकन ने इजरायल के राष्ट्रपति इसहाक हर्जोग से भी फोन पर बात की। इस दौरान उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून के अनुरूप आतंकवाद के खिलाफ इजरायल के बचाव के अधिकार के लिए अमेरिका समर्थन दोहराया और नागरिकों के नुकसान को कम करने की संभावित सावधानी बरतने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने Israel based bank of Gaza में अमेरिका नागरिकों को सुरक्षा के प्रयासों, बंधकों को घर लाने के लिए अध्यक्ष प्रयास जारी रखने के लिए, फिलिस्तीन नागरिकों को वितरण के लिए गाजा में प्रवेश करने वाले मानवीय सहायता की गति और मात्रा को तत्काल बढ़ाने और संघर्ष को फैलने से रोकने के प्रयासों पर भी चर्चा की है। इसी तरह के दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।